हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे kaisi yeh yaariyan के कास्ट के बारे में कि इतने सालों बाद अभी ये शो की कास्ट कहाँ पे है और इवन आप में से कई जन को इस शो पे एक वीडियो चाहिए था। सो kaisi yeh yaariyan शो का फर्स्ट एपिसोड लॉन्च हुआ था ऑन 21 जुलाई 2014 और अभी इतने टाइम बाद शो के कुछ एक्टर्स की इवन शादी भी होने वाली है। तो इसी बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। पर उससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो welcome to News Bee, please subscribe to the channel and hit that bell icon so that आपको हमारे चैनल के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, इस वीडियो में हम जो मेन एक्टर्स थे शो के उनके बारे में ही बात करेंगे। तो starting off with Niti Taylor, उनका शो पे नाम था नंदिनी मूर्ति। नीति करंटली 25 इयर्स की है एंड kaisi yeh yaariyan शो के बाद नीति कई हिट शोज का पार्ट बनी, जैसे कि गुलाम, इश्कबाज और लाल इश्क। उसके अलावा नीति की पर्सनल लाइफ की बात की जाए तो नीति ने 13 अगस्त 2019 को परीक्षित भावा के साथ एंगेजमेंट कर ली। So finally Niti is engaged. Next बात करते हैं पार्थ के बारे में, जिनका शो पे नाम था मानिक मल्होत्रा। पार्थ को kaisi yeh yaariyan शो के बाद काफ़ी लोगों ने पसंद किया। पार्थ अभी 29 इयर्स के हैं एंड आफ्टर kaisi yeh yaariyan पार्थ ने कसौटी जिंदगी और इवन कई वेब सीरीज लाइक कहने को हम सफ़र है जैसे शोज किए। पार्थ की पर्सनल लाइफ की बात की जाए तो पार्थ की एक्स गर्लफ्रेंड दिशा पटानी रह चुकी है। उसके अलावा पार्थ इवन नीति के साथ भी रिलेशनशिप में थे एंड अभी उनका नाम एरिका फर्नांडिस के साथ जोड़ा जा रहा है जो उनकी को एक्ट्रेस है, बट ये चीज़ अभी तक कंफर्म नहीं हुई है। अभी बात करते हैं चार्ली चौहान के बारे में, जिनका शो पे नाम था मुक्ति वरदान। चार्ली अभी 27 इयर्स की है एंड kaisi yeh yaariyan के बाद चार्ली ने साइमल्टेनियसली कई शोज किए, जैसे कि प्यार तूने क्या किया। देन इवन उन्होंने कुंवर अमर के साथ नच बलिए 5 में भी पार्टिसिपेट किया, क्योंकि तभी वो उनके बॉयफ्रेंड थे। चार्ली एंड कुंवर अमर काफ़ी टाइम से एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में थे, बट बीच में उनकी ब्रेकअप की भी खबर आई थी। बट अभी कहा जा रहा है कि वो दोनों अभी फिर से रिलेशनशिप में आए हैं, बट अभी वो अपने रिलेशन के बारे में पब्लिकली बात नहीं करना चाहते। देन बात करते हैं उत्कर्ष गुप्ता के बारे में, जिनका शो पे नाम था ध्रुव वेदांत एंड अभी वो 25 इयर्स के हैं। उत्कर्ष इवन स्प्लिट्सविला 8 का भी पार्ट बने थे। उसके अलावा उत्कर्ष ने प्यार तूने क्या किया और डांस इंडिया डांस जैसे शोज भी किए हैं। अभी बात करते हैं वीबा आनंद के बारे में, जिनका शो पे नाम था नव्या नवेली। वो अभी 29 इयर्स की है। वीबा ने बालिका वधु, फियर फाइल्स, महाभारत और लाल इश्क जैसे शोज किए। देन बात करते हैं KRISSANN के बारे में। KRISSANN का शो पे नाम था आलिया सक्सेना। वो अभी 24 इयर्स की है। KRISSANN ने kaisi yeh yaariyan के बाद कई सीरियल्स में अपीयरेंसेस दिए। उन्होंने कहानी हमारी दिल दोस्ती दीवानेपन की, girls on top, Ishqbaaz, class of 2017, cyber squad, तू आशिकी जैसे शोज किए। बट 2019 में KRISSANN ने एक रियलिटी शो किया जिसका नाम था ace of space season 2। KRISSANN की पर्सनल लाइफ की बात की जाए तो एस ऑफ स्पेस 2 से पहले वो आदिश खन्ना के साथ थी, बट बाद में उन्होंने उनसे ब्रेकअप कर लिया। अभी वो सलमान जैदी के साथ रिलेशनशिप में है। सलमान जैदी भी एस ऑफ स्पेस 2 में एज अ कंटेस्टेंट आए थे एंड उसी शो में KRISSANN एंड सलमान को एक दूसरे से प्यार हुआ।
एंड फाइनली बात करते हैं ayaz ahmed के बारे में। उनका शो पे नाम था कबीर ठाकुर। वो अभी 33 इयर्स के हैं। उन्होंने साइमल्टेनियसली कई शोज किए, जैसे कि अग्निफेरा, एम टी वी फना, इश्किल और इवन कई और भी शोज का पार्ट वो रहे। इवन 2018 में ये भी सुनने मिला था कि ayaz की एक गर्लफ्रेंड है जिनका नाम है कैटरजीना एंड उनके साथ इवन उन्होंने एंगेजमेंट कर ली है। बट बाद में ayaz ने इस पर क्लेरिफिकेशन दिया एंड कहा कि ये सिर्फ एक रूमर है और उनकी एंगेजमेंट नहीं हुई है। एंड इवन ayaz Splitsvilla 7 का भी पार्ट थे, जहां वो प्रियंका पुरोहित के साथ थे। So that's it for this video. आप इस बारे में क्या सोचते हैं कि क्या आपको और भी kaisi yeh yaariyan पे वीडियोस चाहिए कि नहीं, प्लीज़ हमें ये कमेंट सेक्शन में बताइए। एंड इवन आपके फेवरेट एक्टर या एक्ट्रेस कौन थे शो में से ये भी बताइए। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.